Hello guys, welcome back to my new video. इसमें बात करेंगे nifty 50 prediction for next week and for Monday के हमारा मार्केट क्या कर सकता है, कौन से लेवल इंपॉर्टेंट है, आज हमने कितना पैसा बनवाया अपने मेंबर्स का एंड मंडे के लिए हमारी प्लानिंग क्या होनी चाहिए। सो, सबसे पहले देख लेते हैं कि हमने आज के दिन क्या-क्या आपको बताया था कल की वीडियो में, ताकि आप लोग के लिए इजी हो जाए कि आज वैसा हुआ मार्केट में या फिर नहीं हुआ, और उसके बाद देखेंगे हमारे मेंबर्स ने क्या फ़ायदा बनाया। एक सेकंड दो मुझे। सो ओवरऑल आज हमारा मार्केट रहा है नेगेटिव 68 पॉइंट्स डाउन क्लोज किया है। मार्केट को मिला ऊपर से रिजेक्शन, ये सेम लेवल से रिजेक्शन मिला है जहां पर कल मैंने आप लोग को बताया था कि मार्केट में ये लेवल आप लोग देख के रखना, जब ये लेवल्स निकलेंगे तभी आप कॉल साइड में प्लानिंग कर सकते हैं। तो उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आपको दिखाना चाहूंगा हमारे मेंबर्स का प्रॉफिट। ये हमारा टेलीग्राम ग्रुप 851 मेंबर्स हैं और इसमें आप लोग को ट्रेड्स मिलता है, इसमें आप लोग को प्रॉफिट के स्क्रीनशॉट दिखाता हूं, जो मैं अपने मेंबर्स को ट्रेड करवाता हूं वो मैं यहां पर आप लोग को प्रॉफिट दिखा देता हूं कि भैया आज के दिन हमने क्या कराया था और कितना प्रॉफिट आज के दिन हमारे मेंबर्स का बना। तो पहले हम देख लेते हैं कि आज के दिन कितना पैसा बनवाया है हमने, देन उसके बाद आगे की बात करते हैं। ये सारे स्क्रीनशॉट आज के हैं जो आप देख रहे हैं, जो भी आप आज देख रहे हैं, ये, ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, उसके बाद ये, ये, उसके बाद ये और ये, ये, ये सारे आज का हमारा हो गया प्रॉफिट। अब इसमें से एक मैसेज आपको दिखाना चाहूँगा, ये हमारे मेंबर का मैसेज है जो आपको भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। एक बात बोल रहा हूँ, पहले जब खुद खुद के लिए कुछ ड्रेस खरीदने जाते थे तो पहले एमआरपी का टैग देखते थे, बट पहली बार कल ऐसा हुआ जब मैंने पहले कुछ पसंद किया और उसके बाद उसका एमआरपी देखा, यानी कि भाई हमारा कर रहा है बहुत अच्छा। पिछले दिन यानी कि कल के दिन ऑलमोस्ट सात आठ हज़ार के आसपास का प्रॉफिट किया था एंड आज के दिन ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन हज़ार रुपये का प्रॉफिट किया है ये भाई ने अकेले, ठीक है। और जब ये हमारे साथ ज्वाइन हुए थे उस टाइम पर इनका ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास का कुछ लॉस था एंड इन्होंने जब ज्वाइन किए थे तो उस टाइम मेरे को बस ये बोला था कि भैया मेरे को सिर्फ रोज़ का पाँच सौ रुपये बनेगा ना तो मेरे लिए काफ़ी है। एंड आज वो एक एक दिन में दो तीन हज़ार रुपये भी बना रहे हैं। ये मैं इसलिए बताना चाह रहा हूँ कि उनका मोटिव था पैसा कमाने का, उनका मोटिव था कि मैं 500 बना के भी खुश रहूँगा और इसलिए वो आज इतना बना रहे हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आपको अपने गोल्स क्लियर करने पड़ेंगे कि आपको क्यों ऑप्शन बाइंग करनी है, ठीक है, तब जाके आपका कुछ होगा। अब एक मैंने जो अपने मेंबर्स को बहुत ज़्यादा परफेक्ट ट्रेड दिया था आज के दिन, वो मैं आप लोग को दिखाता हूँ। उसका स्क्रीनशॉट मैंने यहाँ पर डाला था ताकि आप लोग को समझ में आए कि यार किस तरीके से trading किया जाता है, किस तरीके से पैसा बनाया जाता है। जो लोग टिप्स के पीछे भागते हैं ना, उनको बोलूँगा मेरे पास आने की आपको ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, अदरवाइज़ आपको कुछ नहीं मिलेगा। जो सीखना चाहते हैं फिर पैसा बनाना चाहते हैं उनके लिए ये जगह बिल्कुल परफेक्ट है। ये देख सकते हो कि मैंने दस बज के पैंतीस मिनट पे अपने मेंबर्स को ट्रेड दिया था। अब देखो nifty अगर 90,000 725 27 के ऊपर निकलेगा देन उसके जो टारगेट होंगे वो होंगे 740 से 743 एंड 757 से 60। ये लेवल के साथ हमने ये ट्रेड अपने मेंबर्स को दिया था, जो कि हमारा काफ़ी शानदार ट्रेड बना। मैंने आपको दिखा दिया प्रॉफिट। अब यहाँ पर अगर मैं देखूं साढ़े दस की बात कर रहा हूं मैं, तो उस टाइम पे हमारा मार्केट ऑलमोस्ट था यहाँ पे, ठीक है, नीचे से हम आ रहे थे, डब्लू का पैटर्न का फॉर्मेशन हुआ था जो मैंने बताया, मार्केट ने नाइन्टी थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकाला, यहाँ कहीं पर हमने ट्रेड दिया था और ये जो ट्रेंड लाइन है यहाँ तक का ऑलमोस्ट ये ट्रेड था। ट्रेंड लाइन तक का इसलिए ट्रेड था क्योंकि मुझे पता था कि ट्रेंड लाइन से रिजेक्शन मिल सकता है एंड वैसा ही सेम देखने को मिला कि ट्रेंड लाइन से रिजेक्शन मिला। ओके, उसके अलावा अगर आप देखोगे तो मैंने कल की वीडियो में आप लोगों को क्या बताया था वो मैं आप लोग को बता देता हूँ। यहाँ पर लेते हैं छोटा सा स्क्रीनशॉट एंड आप लोगों को समझाता हूँ। देखो कल हमारा मार्केट था रेंज बाउंड, ये थी वो रेंज जो मैंने आपको बोली थी कि हमें तब तक ट्रेड नहीं करना, या तो हम इसके ऊपर ना चले जाएं या हम इसके नीचे ना चले जाएं, ठीक है। ये चीज़ आपको बताई थी। मैंने बोला था कि ये जो एरिया है बहुत ही क्रूशियल है, यहाँ पर वही ट्रेड करे जो एक्सपीरियंस है, जो पहले से जानता है, ठीक है। मार्केट में मैंने आपको बोला था कि हमारा market flat to positive open होना चाहिए कल की वीडियो में। सुबह के टाइम पे हमारा गिफ्ट nifty काफ़ी ज़्यादा लो था जब मैंने वीडियो बनाई, लेकिन उसके बाद 80 पॉइंट शूटअप किया एंड जैसा कि हमने सोचा था कि हमारा मार्केट गैप अप या फिर थोड़ा सा फ्लैट की तरफ ओपन होगा, वैसा ही कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिला। हमने स्टैंड लाइन के ऊपर अपनी ओपनिंग की और यहाँ पे हमने जो हमारा हाई था कल का ऑलमोस्ट वहाँ तक गए, यानी कि नाइनटीन थाउजेंड सेवन नाइन्टी टू तक गए। यहाँ पर मैंने अपने मेंबर्स को पहले एक कॉल में ट्रेड बनवाई, देन उसके बाद हमने एक पुट में ट्रेड बनाई, यहाँ पर ट्रेड बनवाई हमने, यहाँ पर ट्रेड बनवाई हमने, यहाँ पर ट्रेड बनवाई हमने। उसके बाद हम हमारा मार्केट काफ़ी टाइम ये देख सकते हो आप साइडवेज था, साइडवेज के बाद अपॉर्चुनिटी मिला, लेकिन इस टाइम पर मैं मार्केट में नहीं था। एंड मैं कभी भी अपने मेंबर्स को बहुत ज़्यादा ट्रेड देने में बिलीव नहीं रखता हूँ। मैं चाहता हूँ कि सुबह सुबह वो पैसा बनाएं और उसके बाद वो लर्निंग पर ज़्यादा फोकस करें, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखोगे तो अगेन हमारा मार्केट साइडवेज था और अगेन डाउन मूव मिला, जो मैंने अपने मेंबर्स को बताया था। अगर आप चाहते तो आप क्या बना सकते थे, आप ये बना सकते थे, आप ये पैसा बना सकते थे, बिकॉज ये मैंने आप लोगों को कल की वीडियो में बताया था कि इसके अगर हम नीचे निकलेंगे तो आपका टारगेट बनना चाहिए, आपका ट्रेड बन सकता है। ये लेवल हमारे ऑलमोस्ट 710 के थे, हमारा मार्केट नीचे गया 660 तक जब इसने फर्स्ट टाइम ब्रेकडाउन किया, और सेकंड टाइम जब आया यहाँ पर काफ़ी देर रुका, लेकिन उसके बाद अगेन ये 650 तक गया है, यानी कि आपको अच्छे ट्रेड मिल जाते हैं। ये तो हो गई कल की बात। अब बात करेंगे आगे क्या हो सकता है। लेकिन अगर आपको अच्छा लगता है मेरा कंटेंट तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करो यार, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत मेहनत लगती है इस एनालिसिस में, ऐसे ही नहीं होता है ये।
सो मार्केट ने कर दिया है इस रेंज का ब्रेकडाउन, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अब इंपॉर्टेंट हमारे लिए क्या है? इंपॉर्टेंट हमारे लिए ये डाउन साइड का लेवल, जहां पर मार्केट का लास्ट सपोर्ट बना है। दो बार मार्केट यहां पर रुका, मॉर्निंग टाइम में भी रुका एंड उसके बाद इवनिंग टाइम में भी यहां से बाउंस किया। अगर बात करें लेवल्स की तो 19,660 का हमारा लास्ट सपोर्ट है। अगर हम कल के दिन इसको निकालते हैं यानी कि मंडे को, देन हमें एक अच्छे टारगेट डाउन साइड के देखने को मिलेंगे। क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं वो मैं आप लोग को बताना चाहूँगा। सो, इसके लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा एंड थोड़ा सा हमको लगता है कि टाइम फ्रेम बड़ा करना पड़ेगा बिकॉज हमारा जो चार्ट है वो इसमें बनेगा नहीं। तो अगर हम 15 मिनट का चार्ट देखें तो हमें क्या दिखता है वो देख लेते हैं। तो अगर हम लोग 19,660 के नीचे निकलते हैं मंडे के दिन तो हमारे जो नेक्स्ट लेवल है वो है 19,640, देन उसके बाद 19,600। यानी कि अगर हमने ब्रेकडाउन किया तो यहाँ से हम और अच्छा खासा फॉल कर सकते हैं। बड़ा रेंज इसको मिलेगा जब ये 19,600 से लेके 550 के बीच में आएगा, जहां पर ये रुक सकता है। बिल्कुल रुकेगा नहीं रुकेगा कोई नहीं बोल सकता है, क्योंकि जिस तरीके का ब्रेकडाउन है, देखो मार्केट दो तीन दो दिन अच्छे से गिरा है और कहीं ना कहीं लास्ट दो दिन में मार्केट उतना ज़्यादा नहीं गिरा है, मतलब गिरा है लेकिन गैप डाउन होने के बाद अगर आप देखोगे तो ऑलमोस्ट हम कल और आज में, आज तो हम वैसे भी 60 पॉइंट गिरे हैं तो इसको कोई बड़ी गिरावट बोली जाएगी नहीं। और कल का भी हमारा मैक्सिमम दिन था वो रेंज में था, जो फॉल हुआ था मार्केट वो मॉर्निंग टाइम में फॉल हुआ था, ठीक है। तो अगर हम डाउन साइड की बात कर लें तो 660 निकलेगा, देन हमारा टारगेट 640 एंड देन 19,600 रहना चाहिए। ये हो गए हमारे अभी के लेवल की क्या कर सकते हैं। अब बात करें अपसाइड की कि अपसाइड क्या हो सकता है, तो अपसाइड में थोड़ा सा हमारे लिए दिक्कत रहेगी। क्यों दिक्कत रहेगी? दिक्कत इसलिए रहेगी कि क्यों जब जब हम कॉल में जा रहे हैं तब तक हमें सेल ऑफ मिल रहा है। कल पिछले दो दिन की ही बात करें तो कितनी बार हमें सेल ऑफ मिल चुका है, one two three, three times हमें सेल ऑफ देखने को मिला है और लेवल्स हैं हमारे 19,800 के आसपास का, ठीक है। मैंने आप लोगों को कल भी एक चीज़ बताई थी, अगर आप वीडियो जाके देखोगे तो आपको समझ में आएगा। मैंने आपको बोला था कि जब भी मार्केट हमारा कंसोलिडेट करेगा लाइक दिस एंड उसके बाद किसी भी साइड निकलेगा उधर आपको बड़ा ट्रेड मिल सकता है, जैसे कि ये मिला। उसके बाद अगर आप नोटिस करोगे हमारा मार्केट यहाँ पर कंसोलिडेट किया, देन हमें टारगेट ये मिला, यहाँ पर कंसोलिडेट किया, यहाँ पर कंसोलिडेट किया। तो इन चीज़ों को ना आप नोटिस किया करो, तब आपका कुछ बेहतर रिजल्ट मिलेंगे। अगर आप ऐसे ही पुट कॉल में बाय करते रहोगे तो सच में कुछ पैसा बनेगा नहीं। पहले ही मैं ये बात आप लोग को क्लियर करके दे रहा हूँ। तो अब बात करें अपसाइड की, तो ये एक लेवल है 19,720। अगर हम 720 के ऊपर निकलते हैं, देखो ये जोन है, ये आपका हो गया नो ट्रेड जोन मंडे के लिए, ठीक है। यहाँ पर वही ट्रेड कर पाएगा जिसको एक्सपीरियंस है, अदरवाइज मैं कहूँगा आप टच मत करो तो आपके लिए ज़्यादा बढ़िया है, ठीक है। 720 के अगर हम ऊपर निकलते हैं आपका टारगेट रहेगा 740, देन आपका टारगेट रहेगा 765 और देन आपका टारगेट रहेगा ऑलमोस्ट 19,800। लेकिन किस तरीके से आपको ये प्लान करना है वो आपको टेलीग्राम पर पता चलेगा। जैसे कि मैंने आज जो ये प्लानिंग कराई थी वो आपको उधर मैंने बताया कि किस तरीके से प्लान करा है, बिकॉज ये जो रेंज है ना, आप ऐसे ही इसमें ट्रेड नहीं कर पाओगे कि अच्छा ये निकल गया आप ट्रेड ले लो। या तो एक चीज़ हो किसी भी बुलिश कैंडल के साथ इसमें अंदर हमारा मार्केट आए उसके कंटिन्यूशन के साथ आप जा सकते हो, ठीक है। या फिर आप क्या कर सकते हो, एक और चीज़ मैं बता देता हूँ, जब हमारा 90,720 है, हमारा मार्केट किस तरीके से बुलिश हो रहा है वो इंपॉर्टेंट है आपके लिए। बड़ी कैंडल फॉर्म कर रहा है, छोटी कैंडल फॉर्म कर रहा है, मॉर्निंग टाइम फ्रेम में निकल रहा है या फिर दिन में निकल रहा है। दिन में निकलेगा तो काफ़ी ट्रैप हो सकता है। आज यहाँ पर ना जब हमारा मार्केट इस जगह था ना तो मेरा एक था कि आ, हो सकता है हमारा मार्केट ऊपर निकल जाए, लेकिन यहाँ पर मार्केट ने किया था ट्रैप और ये ट्रैप के बारे में मैंने अपने मेंबर्स को बताया कि यहाँ पर ट्रैप कर सकता है मार्केट। मार्केट देखो ऊपर गया, लोगों को यहाँ फंसाया और बिग फॉल किया। इस तरीके का मार्केट करता है, मार्केट से बच के रहना होता है, हमें अपना पैसा बनाना है और उसका मार्केट से आउट हो जाना है, ठीक है। तो अगर हम इसको निकालते हैं 640, 600 आपके लेवल से पुट साइड में, अगर हम इसके ऊपर निकलते हैं देन 740, 760 और हमारा 800 ये लेवल्स हैं। इसके बीच में नो ट्रेड जोन और यहाँ पर आपको थोड़ा सा इस रेंज में देख के ट्रेड करना पड़ेगा। अभी के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी मैं कल और परसों की वीडियो में वीकली एनालिसिस भी आपको करके बताऊंगा, कुछ स्टॉक्स भी आपको दिखाऊंगा, क्योंकि मार्केट गिरा है तो कुछ स्टॉक्स अच्छे लेवल पर आ गए होंगे तो उसके बारे में बात करेंगे। प्लीज वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, टेलीग्राम को ज्वाइन करें, कमेंट सेक्शन में अगर कुछ पूछना है तो मेरे से पूछो, मैं उसका आंसर आप लोग को कर दूंगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं banknifty के वीडियो के साथ। Thank you.